दोस्तों नमस्कार, मैं ए आर Sharman और टीम सेवन स्टार की आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो सेशन है वो प्रोडक्ट के ऊपर है और ख़ास तौर से ये वो प्रोडक्ट है जो मेरे ख्याल से हर घर में होना चाहिए। क्यों होना चाहिए उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। Atomy क्लींजिंग ट्रैवल किट, ये एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। आमतौर से जब हम किसी को प्रोडक्ट सजेस्ट करते हैं, रिकमेंड करते हैं, तो इंडियन मेंटेलिटी में कई बार हमारी बात को या तो हम समझा नहीं पाते हैं या वो नहीं समझना चाहता है, दोनों चीजें होती हैं, ठीक है ना। तो हम नहीं समझा पाते हैं तो वहां पे हमें प्रोडक्ट नॉलेज अपनी और नॉलेज प्रोडक्ट के बारे में वो थोड़ी सी बढ़ाने की जरूरत है। उसके लिए मैं हमेशा आप सब लोगों के साथ में हूँ। दूसरी चीज, अगर वो नहीं समझना चाहते हैं तो हमारे पास ऑप्शंस बहुत हैं। हम किसी और प्रोडक्ट की, हम कभी भी ये जिद ना करें, नहीं साहब ये प्रोडक्ट आप लीजिए बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। देखिए, डॉक्टर बनने की जरूरत नहीं है। रामकृष्ण जी का एक कल डायलॉग था, बड़ा अच्छा है कि बीमारों पे काम करेंगे तो आपका business बीमार हो जाएगा। बहुत अच्छा डायलॉग है। तो इसको आप लोग भी याद रखें कि बीमारों पे काम नहीं करना है, हमें स्वस्थ लोगों पे काम करना है। हाँ, बीमार जो हैं उनको आप रिकमेंड कर सकते हैं एज ए सप्लीमेंट। बहुत सारे हमारे प्रोडक्ट हैं, उसमें सबसे नंबर वन है एंड that is HemoHIM. उसके बारे में हम फिर कभी बात करेंगे। देखिए, Atomy क्लींजिंग किट कितने का है, पहले आप इस बात को समझिए, ठीक है ना। Atomy क्लींजिंग किट केवल जो है वो तेरह सौ रुपए के आसपास में पड़ता है, एमआरपी उसकी पंद्रह सौ रुपए की, ठीक है। और उसमें क्या क्या मिलता है आपको? आपको मिलता है evening care deep cleanser. Deep cleanser क्यों जरूरी है, मैं उसके बारे में आज हम सिर्फ दो प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे, deep cleanser और फोम क्लींजर। बाकी का हम, क्योंकि छह प्रोडक्ट एक साथ लेना संभव नहीं है, बाकी का हम बात करेंगे थर्सडे को। दूसरा है फोम क्लींजर और तीसरा है हर्बल हेयर शैम्पू और तीसरा है, चौथा है हेयर कंडीशनर, पांचवा है बॉडी क्लींजर और छठा है बॉडी लोशन, ठीक है। ये प्रोडक्ट अब चूंकि बॉडी लोशन भी है इसमें, तो इसलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, और deep cleanser दोनों प्रोडक्ट अब जाड़े के दिनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब आ, सर्दियां शुरू होने वाली हैं। सर्दियों में आपकी स्किन जो है ना बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। डिस्टर्ब इसलिए हो जाती है क्योंकि जिसको हम कहते हैं मॉइस्चराइजिंग खत्म हो जाती है और आपकी स्किन सूखी ड्राई इस तरीके की हो जाती है। वहां पे हमारे जो प्रोडक्ट हैं, हालांकि इसमें कोई क्रीम नहीं है, लेकिन फिर भी हमारा फोम क्लींजर भी एक मॉइस्चराइजर की तरह काम करता है। ये कैसे काम करता है वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात लेते हैं deep cleanser की। तो ये छह प्रोडक्ट आपको पंद्रह सौ रुपए एमआरपी पे मिलते हैं। अगर आप इसको देखें तो लगभग ढाई सौ रुपए का एक प्रोडक्ट होता है। अच्छा, ये चालीस चालीस एम एल है। आमतौर से अगर आप मार्केट में देखें तो जितने भी ब्रांड आते हैं वो भी चालीस एम एल के या साठ एम एल के आते हैं, इससे ज़्यादा का नहीं आता है और वो डेढ़ सौ दो सौ रुपये से कम नहीं होते हैं। अब यहाँ पे क्या खासियत है जो आप सब लोगों को याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, प्रोडक्ट कि कॉस्ट के बारे में कई लोग कहेंगे, बट कॉस्ट जब भी बात करते हैं तो हमेशा हम बेनिफिट्स हमेशा हमें याद रखना चाहिए। पहला बेनिफिट क्या है जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि हमारे प्रोडक्ट सभी एकदम हर्बल हैं, कोई भी अनवांटेड या कोई भी हार्मफुल ऐसा केमिकल जो आप, आपके शरीर को, स्किन को नुकसान पहुँचा सके, ऐसा उसमें कुछ भी नहीं है। Number one. Number two, research किए हुए प्रोडक्ट हैं, क्योंकि कंपनी को प्रोडक्ट बनाने की जो तरीके हैं वो खुद के ईजाद किए हुए हैं, इसलिए हमारी तरीके से प्रोडक्ट दुनिया की कोई भी और कंपनी नहीं बना सकती है। इस बात को आप दिमाग में बैठा लीजिए। क्यों नहीं बना सकती है? क्योंकि जो बनाने के तरीके हैं वो तरीके पेटेंटेड हैं, मतलब आ, उसको रजिस्टर्ड है। उस तरीके से दुनिया की कोई भी कंपनी प्रोडक्ट नहीं बना सकती। नंबर टू। नंबर थ्री जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप समझिए। आप मार्केट में जाइए, देखिए कंपनियों ने क्या किया है। आपने एडवर्टाइजमेंट देखा होगा कि वो टूथपेस्ट भी जो एक टूथब्रश होता है ना, उसकी पूरी लाइन पे लगाते हैं, पूरी लाइन पे, ठीक है ना, ताकि ज्यादा से ज्यादा कंज्यूम हो, ज्यादा से ज्यादा कंज्यूम हो और ज्यादा से ज्यादा बिके, लोगों के पास कम से कम रहे, इसलिए वो उसमें केमिकल्स फालतू की चीजें मिला देते हैं ताकि वो सस्ता भी बना रहे और उसको क्वांटिटी भी ज्यादा लोगों को मिल जाए। लेकिन लोगों को ये समझ में नहीं आता है हमें जरूरत कितनी होती है। आप देखिए, आप घर में खाना बनाते हैं, आप आपने कभी देखा है कि हमको हींग कितनी पड़ती है, मिर्च कितनी पड़ती है, मेथी कितनी पड़ती है? दाल के बराबर तो नहीं पड़ती है ना। तो हम छौंका लगाते हैं, बहुत जरा जरा सा पड़ता है, उसी से हमको टेस्ट आ जाता है। तो चीज अगर अच्छी है तो अगर हम थोड़ी सी भी यूज करेंगे तो वो हमारे लिए उतना ही इफेक्ट देगी, उसके बराबर उससे ज्यादा इफेक्ट देगी जो हम ज्यादा सस्ती वाली चीज को यूज करेंगे तो उसका इफेक्ट जो आएगा। तो एक चीज को समझ लिया आपने कि जो अच्छी चीजें होती हैं, जैसे हमारे प्रोडक्ट हैं जो एक अलग एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट है, एब्सोल्यूट क्वालिटी एब्सोल्यूट प्राइस की जो हम बात करते हैं वो इसी में है। तो कम प्रोडक्ट का यूज एक बार में, जिसको हम कहते हैं यूज क्वांटिटी पर यूज, ठीक है ना। तो 40 ml हमारा जो क्वांटिटी के हिसाब से अगर आप देखें तो 40 ml लगता है, लेकिन अगर उसके देखें तो मार्केट का वो 100 ml 150 ml के बराबर है, क्योंकि 150 ml को अगर आप 5 ml एक बार में यूज करेंगे वो 30 बार में चलेगा। हमारा 40 ml अगर आप 1 ml यूज करेंगे तो 40 बार चलेगा। आप समझिए इस बात, ठीक है ना। तो हमारा फोम क्लींजर, मैं अभी फोम क्लींजर लगा के बैठा हूँ, जरा सा लगा है, हमारे घर में है, 4 महीने हो गए, एक दिन में, आई मीन घर में 3 लोग यूज करते हैं और 3-4 महीने हो गए, एक दूसरा ऑर्डर अभी 3-4 दिन पहले लगाया है, सब लोग उसको यूज करते हैं। तो जरा सा यूज होता है और ज्यादा दिन चलता है। तो प्राइस जो होता है ना, वो हमेशा इस चीज को आपको बताने की तरीका होना चाहिए कि सामने वाले को आप बता सकें, ठीक है ना। तो ये एक ये इंपॉर्टेंट चीज हो गई। अब आते हैं हम deep cleanser पे कि deep cleanser क्या काम करता है, उसको हम कैसे बेहतर और कर सकते हैं, ठीक है ना। एक मिनट होल्ड कीजिए।
तो deep cleanser जो है ना, एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। और देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, आप आप अपने अपने मोबाइल में अगर आप देखेंगे तो, इसलिए मैंने कोई स्लाइड नहीं बनाई है, इसको मैंने ऐसे ही रखा है ताकि आप सब लोगों को समझ में आए। deep cleanser का जो टैगलाइन है, मतलब वो क्या काम करता है, वो बहुत दो चार शब्दों में क्लियर दिया हुआ है, आप लोगों ने देखा होगा। Removes makeup and cleans pores. Pores clean करना क्यों जरूरी है, मेकअप का क्या मतलब है यहाँ पे, इन चीजों को मैं आपको समझाऊँगा। देखिए मेकअप का क्या मतलब होता है, आपने देखा होगा, अभी मैं दिल्ली में काम कर रहा था, सॉरी मीना मैडम के साथ में, तो आप देखेंगे तो वहां पे एक जो जिनको क्या कहते हैं हम किन्नर कहते हैं, वो लोग जो प्रोडक्ट यूज कर रहे थे उसमें इतने केमिकल्स थे, जरा सा लगा के एकदम चेहरा glow मारने लगता <clears throat> और मेकअप उतारने के बाद उनका चेहरा ऐसा हो जाता था जैसे पता नहीं क्या हो गया उनकी स्किन, ठीक है ना। तो कई मेकअप ऐसे होते हैं जो बड़ा लॉन्ग लास्टिंग आपके शरीर में, आपकी स्किन पे, आपके फेस पे बहुत ज्यादा लंबे समय तक प्रभाव डालते हैं, ठीक है। तो आपकी जो स्किन के अंदर, देखिए स्किन भी सांस लेती है, आप समझिए मेरी बात। अक्सर जितने अच्छे ब्यूटिशियंस हैं वो सजेस्ट करते हैं कि रात को आप मेकअप उतार के सोया करें। कभी भी रात को हमारी जो क्रीम्स आती हैं, नाइट क्रीम्स आती हैं, इवनिंग क्रीम्स आती हैं, वो हाइड्रेशन के लिए, मॉइस्चराइजिंग के लिए होती हैं, ताकि पोर्स ना बंद करके अंदर तक स्किन को, जो स्किन की पांच लेयर होती हैं आपकी, सबसे ऊपर होती है एपिडर्मिस, डर्मिस, और एपिडर्मिस की पांच लेयर होती हैं, तो डर्मिस तक हमारा प्रोडक्ट पहुंचता है। जो स्किन के नीचे फैट सेल्स होती हैं, जिसकी वजह से झुर्रियां वगैरह जल्दी पड़ने की संभावना होती है, तो इसलिए हमारे प्रोडक्ट जो है ना, दो महीने के अंदर झुर्रियां गायब कर सकते हैं अगर आप प्रोडक्ट को ढंग से यूज करें। मैंने अभी भी, आप लोग भी मेरा यूट्यूब चैनल देखते हैं कि नहीं देखते हैं मुझे नहीं पता, बट यूट्यूब चैनल पे मैं एक एक मिनट के शॉर्ट्स बना के डाल रहा हूँ, आप प्लीज उसे देखा करें और लोगों को फॉरवर्ड किया करें, ठीक है। उसमें मैंने अभी एक स्किन के ऊपर, हेयर के ऊपर दो शॉर्ट्स बना के डाले हुए हैं, देखने में बहुत अच्छे हैं। तो कम से कम लोगों तक आप अवेयरनेस को पहुंचाएं। हम वापस आते हैं, deep cleanser removes makeup. तो मेकअप में जो कई बार बेस लगाया जाता है, जो शादी के मेकअप आपने देखा होगा या जो बहुत हैवी मेकअप्स होते हैं, उसमें पहले बेस लगाते हैं, तो बेस से सारे आपके पोर्स बंद हो जाते हैं। आप ये समझ लीजिए, अगर आपका मेकअप आपके शरीर, आपके चेहरे पे आठ घंटे रहा है, तो आठ घंटे आपका चेहरे की जो स्किन है वो सांस नहीं ले पाई है।
अगर वो मेकअप बहुत हैवी रहा है, ठीक है, तो पोर्स आपके क्लॉग्ड हो जाते हैं, मतलब बंद हो जाते हैं। तो पोर्स खुले रहने बहुत जरूरी हैं। पोर्स का काम है आपकी स्किन पे जो मॉइस्चराइजिंग कैसे होती है, दो तरीके से होती है। एक तो स्किन की परत के नीचे मॉइस्चर रहता है, वो जमा करके रखती है स्किन। एपिडर्मिस जो है ना वो जल्दी से खुलती नहीं है, ठीक है ना। तो epidermis is resistant to water, मतलब पानी की प्रतिरोधी है, पानी अंदर जाने से रोकती है। तो जो पानी अंदर से जाने से रोकती है वो पानी को बाहर जाने से भी रोकेगी। लेकिन कई बार हम गलत प्रोडक्ट यूज करने से क्या होती है, हमारी एपिडर्मिस जो सबसे ऊपरी लेयर है वो खराब हो जाती है, पोर्स बंद हो जाते हैं, तो अंदर का पानी भी बाहर निकल जाता है। दूसरा काम जो पोर्स का होता है वो सीबम को देना। सीबम मतलब जो शरीर के अंदर एक तेल बनता है, उस तेल को बाहर निकाल के आपकी स्किन को हमेशा हाइड्रेट रखना। हाइड्रेट मतलब उसको मॉइस्चराइज रखना, ठीक है, ताकि वो glow करती रहे। लेकिन कई बार जब सीबम बहुत ज्यादा बनने लगता है तो वो सीबम ज्यादा बनने की वजह से पोर्स बंद होते हैं, तो acne वगैरह की प्रॉब्लम हो जाती है। तो acne के केसेस में भी आप deep cleanser को बहुत अच्छा यूज कर सकते हैं। और मैं आपको सच बताऊं, acne के केसेस में अगर आप deep cleanser को यूज करते हैं तो उसमें आपको आ, ऐसा समझ लीजिए कि आपको अलग से कोई और प्रोडक्ट देने की जरूरत ही नहीं है। आप अगर deep cleanser से ही उसको क्लीन कराते हैं और उसके बाद फोम क्लींजर से क्लीन करते हैं तो आपकी acne की समस्या भी उसमें खत्म हो सकती है। तो रिमूव्स मेकअप, तो deep cleanser के अंदर कई ऐसे तत्व हैं जो आपकी स्किन पे जो भारी मेकअप किया गया था, या आप इसको मेल्स के उसमें समझ लीजिए, तो ये तो फीमेल की बात हो गई। मेल्स में क्या होता है कि मेल्स को आमतौर से बहुत ज्यादा क्रीम वगैरह लगाने की आ, मतलब आदत नहीं होती है। तो हम बाहर जाते हैं, अब सर्दियों में ठंडी एकदम हवा होगी, धूल धक्कड़ भी बहुत ज्यादा कंडेंस होगा, तो हमारे चेहरे के ऊपर जो है वो कई बार परत जम जाती है। जब हम शाम को घर पे वापस आते हैं तो हमारे चेहरे पे परत जम जाती है। तो इस उस परत को भी हटाने में जितनी भी इम्प्योरिटीज हैं या पॉल्यूशंस हैं, पर्यावरण में जितनी भी गंदगी है, वो हमारे चेहरे पे जब हम शाम को लौट के आते हैं वो जम जाती है। और फीमेल के केस में अगर मेकअप है तो उस केस में, और नहीं है, काम करने वाली वर्किंग लेडी है, तब भी उनकी स्किन पे जम जाती है। तो वो सब जो है वो जितनी भी अंदर तक जमी हुई परत को डिसॉल्व करके वो बाहर निकाल देता है, जितनी भी इम्प्योरिटीज हैं, आपकी स्किन की इम्प्योरिटीज हैं। तो कई बार कई लोगों को झाइयां हो जाती हैं, झाइयों के केस में भी अगर आप deep cleanser देंगे तो वहां भी आपको रिस्पॉन्स मिलेगा। हालांकि झाइयों की वजह कई और हैं, तो उन वजहों पे भी अगर आप काम करेंगे तो और अच्छा है, लेकिन सिर्फ अगर डीप क्लींजर से ही आप फेस वॉश कराएँ उसके बाद फोम क्लींजर, देखिए दोनों को चलाना बहुत जरूरी है। देखा जाए तो डीप क्लींजर जो इस तरीके के मेकअप है या जहाँ पे चेहरे पे गंदगी है या ड्राई स्किन है जिसकी, वहाँ पे डीप क्लींजर बहुत अच्छा काम करता है, लेकिन उसके बाद आप फोम क्लींजर जरूर यूज किया कीजिए। तो ये रहा डीप क्लींजर का काम। अब मैं आपको एक और चीज बताता हूँ, डीप क्लींजिंग पार्टिकल्स हैं इसके अंदर, तो आ, कैसे यूज करना है वो आपने देख ही लिया है। इसको थोड़ा सा मसाज करना है, उसके बाद फेस वॉश कर लेना है और <clears throat> ये जो है आपकी स्किन को रीजनरेट भी करता है। इसके अंदर विटामिन ई है, टोकोफेरॉल एसीटेट है, जो आपकी स्किन को रीजनरेट करता है, मतलब पुनर्जीवित करता है। स्किन का एक साइकिल होता है, वो चौदह दिन का साइकिल होता है, मतलब आपकी जो सबसे ऊपरी परत है वो पाँच परतों में बटी हुई है, सबसे नीची परत से ऊपरी परत तक आने में चौदह दिन का साइकिल लगता है। और इस चौदह दिनों में आपकी स्किन डेड होके स्किन सेल्स बाहर निकल जाते हैं, नई सेल्स ऊपर आ जाते हैं, तो आपकी स्किन हमेशा ग्लो करती है। ये साइकिल अगर किसी वजह से डिस्टर्ब हो जाए या वो डेड सेल्स किसी तरीके से आपकी स्किन से बाहर ना निकल पाए, आप समझिए इस चीज को, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो एक प्रोसेस है हमेशा के लिए जो चल रहा है कि आपकी नीचे की डेड सेल्स डेड होती हैं, निकल जाती हैं, नई सेल्स आती हैं, तो आपकी स्किन हमेशा एक जैसी रहती है। तो अगर ये प्रोसेस कहीं धीमा हो जाए या दूसरा डेड सेल्स, आप इतनी ज्यादा आपके चेहरे पे इम्प्योरिटीज हैं, आप इस तरीके का कोई प्रोडक्ट लगा रहे हैं जो आपके चेहरे पे जो है वो डेड सेल्स को और जमा कर रहा है, परत और मोटी हो रही है, आपके पोर्स और बंद हो रहे हैं, सांस नहीं ले पा रही है आपकी स्किन, तो इस वजह से वो कहीं ना कहीं आपकी स्किन डल हो जाती है, आपकी स्किन पे झुर्रियां आ सकती हैं, आपकी स्किन जो है वो सूखी हो सकती है। तो ऐसे केसेस में ये एक बहुत जबरदस्त चीज है, ठीक है। तो यहाँ पे भी लिखा हुआ है जो मैं आपको बता रहा था, epidermal layer is relaxed, moisture and nutrients are absorb into the skin. वो आपके जितने भी न्यूट्रिएंट हैं। अच्छा, ये सिर्फ सफाई का काम नहीं करता है, आप समझिए मेरी बात को। ये क्या काम करता है, ये आपकी स्किन को फर्म करता है। फर्म मतलब आ, एक तरीके से एकदम स्ट्रांग कर देता है। फर्म होता है, क्या कहते हैं हिंदी में उसको तिवारी जी? फर्म <clears throat> कसावट, कसावट लाती है आपकी स्किन में, कसावट लाता है।
जी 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 हाँ।
ठीक है, वो लाता है, उसको आप समझिए।
जाओ। हाँ।
इसके अंदर है जिनसेंग एक्सट्रैक्ट, आप समझिए ऐसे कौन सी मार्केट में, मैं लॉरियल की भी अगर आप facecleanser आप लेके आएँगे उसमें भी जिनसेंग एक्सट्रैक्ट नहीं होगा, राइट। deep cleanser में जिनसेंग का एक्सट्रैक्ट दिया हुआ है, जिंको एक्सट्रैक्ट दिया हुआ है, जिसको खाने से बुद्धि तेज होती है, वो तक हमने दिया हुआ है। तो ये आपकी स्किन के अंदर कसावट लाते हैं, ठीक है ना। आपकी इस स्किन पे झुर्रियाँ पड़ी हुई हैं, ढीली हुई है, तो इसमें कसावट लाएगी। क्लियर स्किन टोन, आपकी स्किन टोन को जो है ना वो थोड़ा सा क्लियर करती है आपकी गोरापन। देखिए गोरापन की क्रीम नहीं है ये, लेकिन ये थोड़ा सा आपकी स्किन को और ज्यादा टोन अप करती हैं। टोन अप मतलब उसको ताकत देती हैं, ठीक है। क्यों देती हैं? क्योंकि उसके अंदर ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट है। ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट के बारे में मैं आपको बताऊँ दोस्तों, तो ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट में पॉलीफेनॉल्स होते हैं। पॉलीफेनॉल्स का मतलब, देखिए, एक ऐसा प्रोसेस जो पूरे शरीर में आपके होता है, ठीक है ना, उस प्रोसेस का नाम है ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस। हमारी स्किन के अंदर, हमारी बॉडी के अंदर, स्किन के अंदर लगातार बहुत सारी ऐसी रिएक्शंस हो रही हैं, काम हो रहे हैं, जिसकी वजह से कुछ कुछ गलत तत्व बन जाते हैं, जिसको हम फ्री रेडिकल्स कहते हैं। वो फ्री रेडिकल्स अगर आपके शरीर में ज्यादा बनना है तो आप बीमार हो सकते हैं। आपकी स्किन पे अगर वो रेडिएशन, सन रेडिएशन, धूल, धक्कड़, धुआँ, इस वजह से अगर हो रहा है तो वो भी आपके स्किन पे फ्री रेडिकल्स या ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को बढ़ा रहे हैं। वो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस आपकी स्किन को थोड़ा डल करने लगता है। तो green tea extract is a very good antioxidant, क्योंकि उसके अंदर पॉलीफेनॉल्स है और पॉलीफेनॉल जो है ना एक जबरदस्त एंटीऑक्सीडेंट के रूप में काम करता है। तो आपकी स्किन के प्रोसेस में, मेटाबॉलिज्म में, आपके शरीर के उसमें अगर <clears throat> ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बढ़ रहा है तो ये ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट आपके एंटीऑक्सीडेंट होने की वजह से उसको फ्री रेडिकल्स को खत्म कर देता है। तो आपकी स्किन टोन जो है ना एकदम जवान होने लगती है, ग्लॉसी स्किन, चमकदार स्किन हो जाती है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कैरेट, <coughs> गाजर का एक्सट्रैक्ट है और विटामिन ई। गाजर में क्या होता है आप सब जानते हैं, बहुत अच्छी तरह जानते हैं। देखिए, ये चीजें आपको समझनी पड़ेंगी तभी आप प्रोडक्ट को आगे बता पाएंगे, अदरवाइज नहीं बता पाएंगे। कैरेट के अंदर is a good source of vitamin A. देखिए, प्राकृतिक रूप से हमारे जो भोजन में या वैसे जो फ्री रेडिकल्स को मारने का काम करते हैं उनको हम कहते हैं एंटीऑक्सीडेंट। और एंटीऑक्सीडेंट जो हैं वो हमारे तीन हैं मुख्यतया, विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन ई, ठीक है। विटामिन ए और विटामिन ई फैट सॉल्युबल है जो आपके शरीर में जाके जमा हो सकते हैं। ये मैं फिर किसी दिन वेलनेस के ऊपर सेमिनार लूंगा तो बताऊंगा आपको, मीटिंग लूंगा। विटामिन सी आपको रोज लेता रहना पड़ेगा और विटामिन सी हमारे लिए बहुत जरूरी है। आप भी जानते हैं, नींबू का पानी पीते रहिए, चेहरा आपका ग्लो करता रहेगा, जैसे रामकृष्ण जी का कर रहा है और अभी सेल्स मास्टर बनने के बाद और भी ज्यादा कर रहा है। तो कैरेट एक्सट्रैक्ट इसके अंदर होता है तो आपकी स्किन ग्लॉसी लगती है, चमकदार, शाइनिंग, है ना। क्यों? क्योंकि वो फ्री रेडिकल्स, एक तो आपका ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट हो गया, दूसरा कैरेट एक्सट्रैक्ट हो गया, और टोकोफेरॉल एसिटेट जो आपकी स्किन को और ज्यादा ताजगी, जवान और क्या मैं कहूं वो बना देता है। तो ये सिर्फ facecleanser नहीं है, ये facecleanser के साथ में एक बहुत अच्छी क्रीम भी है।
तो आप अगर किसी को का अगर बात करनी है तो एक नॉर्मल रूटीन में भी आप उसको फेस क्लींजर के रूप में एक प्रोडक्ट आप दे सकते हैं। कहना साहब आप डीप क्लींजर या फोम क्लींजर यूज कीजिए, उससे बहुत फायदा मिलेगा। कैरेट एक्सट्रैक्ट, टोकोफेरॉल एसिटेट, ये दोनों आपकी स्किन की elasticity को, देखिए फ्री रेडिकल्स क्या, क्या होता है, जैसे खोखलापन आ जाना है ना, जैसे लोहे में जंग लग जाती है, आप ऐसा समझ लीजिए जैसे लोहे में जंग लगती है, वो भी ऑक्सीडेशन की वजह से होता है, ठीक है ना, उसको भी हम ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कहते हैं। इसी तरह हमारे शरीर में फ्री रेडिकल्स हमेशा जंग लगाने का काम करते हैं, वैसे ही फ्री रेडिकल्स आपकी स्किन को भी जंग लगाने का काम करते हैं। तो ये सबको रोकने के लिए जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है कि एंटीऑक्सीडेंट आपकी स्किन के प्रोडक्ट में भी हो, खाने में तो हो ही हो, खाने में भी जरूरी है, स्किन के प्रोडक्ट में भी हो, और उसमें carrot extract, tocopherol extract, acetate, ये दोनों आपके स्किन की elasticity को, मतलब elasticity मतलब आप देखिए बच्चों की कैसे होती है, कैसे हम लोग बच्चों के बड़े गाल पकड़ पकड़ के खींचते थे, कभी आपने देखा बच्चों का गाल इधर से उधर हो गया हो, एक सेकंड नहीं लगता वापस वही पहुँच जाता है। अभी किसी बड़ी उम्र के उसका गाल पकड़ के देखना तो गाल पे निशान बन जाता है। क्यों? क्योंकि elasticity आपके स्किन की कम हो गई है। आप किसी रबड़ को देख लीजिए, रबड़ को आप खींचिए, नई रबड़ होगी एकदम खींचेगी वापस वहीं पहुँच जाएगी, फिर खींचिए फिर वहीं पहुँच जाएगी। लेकिन पुरानी रबड़ हो जाती, खींचिए तो धीरे धीरे वो, इट मीन्स elasticity उसकी कम होगी। तो स्किन की elasticity, आपके फेस की elasticity जितनी अच्छी होगी उतना ही आपका चेहरा और ज्यादा जवान दिखेगा। दूसरा, ये न्यूट्रिशन देते हैं आपकी स्किन को, पोषण देते हैं, वो पोषण से आपकी स्किन और ज्यादा glow करती है। तो दोस्तों, deep cleanser is a wonderful product, आपको इसे यूज करना चाहिए। और ये वो प्रोडक्ट है जो सिर्फ डीप क्लींजर नहीं है, जो क्लींजर नहीं है, पोषण भी देता है, न्यूट्रिशन भी देता है और बेहतर काम करता है। तो मैं समझता हूँ एक ही प्रोडक्ट लूँ या एक और ले लूँ, ठीक है, ओके, चलिए कोशिश करता हूँ फोम क्लींजर को।
सर इतना ठीक है सर।
हाँ
इतना ठीक है सर।
डीप ठीक है,
हाँ इतना ठीक है sir.
okay okay okay, thank you, thank you. तो थैंक यू वेरी मच, नमस्कार। फिर मिलेंगे अगले सेशन में फोम क्लींजर और बाकी ट्रैवल किट के प्रोडक्ट्स के साथ। देखते रहिए बीइंग Sharman. Thank you.